अस्सलाम वालेकुम, NFY Collection में खुशामदीद। आज मैं आपको baby girl fancy frock cutting and stitching सिखाऊंगी। इसके लिए मैंने साटन का कपड़ा लिया है, नेट का कपड़ा लिया है, शेफून का लिया है और सीक्वेंस का कपड़ा लिया है। ये सब हाफ हाफ मीटर लिया है और लाइनिंग का कपड़ा एक मीटर लिया है। ये देखिए, इसकी मैं शेफून की चौड़ाई जो है ये थर्टीन इंचेस ले रही हूँ। शेफून का कपड़ा क्योंकि बढ़ता है, अगर खींचेंगे तो फोर्टीन होगा, वैसे थर्टीन इंचेस है। और इसकी लंबाई जो है पूरे घेरे के लिए ये फोर फोल्ड पे मैं दिखाती हूँ क्योंकि जगह कम है यहाँ पे, तो फोर फोल्ड में ये सिक्सटीन इंचेस है, यानी कि आप इसको फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाता है सिक्सटी फोर। ठीक है, साटन का कपड़ा भी इतने ही ले लूँगी, सिक्सटी फोर। अब यहाँ पे नेट का जो कपड़ा है ये मैं फ्रंट पे डालूँगी सबसे घेरे में, तो ये ट्वेंटी थ्री है फोर फोल्ड में, तो ये तो जितना भी ज़्यादा हो अच्छा ही लगता है। अब ये मैंने एक स्ट्रिप बना ली है टू इंचेस की, इसको मैं यहाँ पे अटैच करूँगी और इस तरह करके उलट दूँगी। तो अब ये सिलाई करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने ये स्टिच कर लिया है। अब इसको यहाँ पे उलटना है उससे पहले, ताकि यहाँ फिनिशिंग आए, यहाँ पे एक सिलाई चला लूँगी पूरे में, पूरे घेरे में। अब ये देखिए, ये पूरे घेरे में मैंने सिलाई कर ली है, तो अब ये फोल्ड करने में आसानी होती है, सही से बैठ जाता है फोल्ड। अब ये पूरे स्ट्रिप में इस तरह पहले से पिन लगा लेंगे फोल्ड करके, और उसके बाद ये देखिए सिलाई कर लिया है मैंने। ठीक है, पूरे घेरे में सिलाई कर लिया, इसकी लाइनिंग के नीचे भी सिलाई कर ली। अब ये तीनों कपड़े जो हैं, इन तीनों लेयर पे बारी बारी सिलाई चलाऊंगी और बारी बारी इसमें चुन इस तरह बैठा लूँगी, जैसे एक लाइन चला के खींचते हैं उस तरह। ठीक है, और ये पूरा गोल मैंने इसका घेर तैयार कर लिया है तीनों को अटैच करके। ये देखिए, अब इसकी मैं आपको पैमाइश बता देती हूँ, नाइन पॉइंट फाइव है, यानी कि मेरी जो एक साल की बच्ची का फ़्रॉक है, एक से दो साल की बच्चियाँ वेयर कर सकती हैं। ठीक है, तो वो नाइन पॉइंट फाइव उसका वेस्ट होगा। और यहाँ पे मैंने इतनी सिलाई खुली रखी है ताकि इसको इस तरह करके मैं यहाँ पे ज़िप अटैच कर दूँ बॉडी तक। अब बॉडी की कटिंग मैं आपको दिखा देती हूँ। ये कपड़ा लिया है, कपड़े के टुकड़े को फोर फोल्ड किया है, नाइन इंच पे यहाँ पे एक मार्क करूँगी, ये बॉडी की लंबाई होगी। और फोर पॉइंट फाइव मुझे चाहिए शोल्डर, तो मैं फाइव इंच पे निशान लगा रही हूँ ताकि हाफ हाफ इंच हमारा सिलाई मार्जिन जाए। और यहाँ पे आर्म होल भी उतना ही फाइव पॉइंट फोर पॉइंट फाइव पे लगाऊंगी, क्योंकि जितना हमारा कंधा होता है उतना ही आर्म होल रखते हैं। ये मैं बार बार आपको बता देती हूँ। अब यहाँ पे आ, कंधे से आर्म होल में एक लाइन ड्रॉ कर दूँगी और चेस्ट मुझे रखना है बेबी का वो रखना है फाइव इंच, तो सिक्स इंच पे निशान लगा रही हूँ। और वेस्ट फाइव पॉइंट फाइव पे निशान लगाया है, फोर पॉइंट फाइव चाहिए मुझे, ठीक है। अब इस तरह रखते हुए मैंने क्या करना है, यहाँ पे आर्म होल की गुलाई दे दी। अब इसको कटिंग कर दे रही हूँ। ये कटिंग जब कर लेंगे तो सीक्वेंस वाले कपड़े को भी ऐसे ही रख के इसके ऊपर फिर कटिंग कर लेंगे, यानी कि इस कपड़े को ऊपर रख के उसको नीचे रखेंगे। यहाँ पे मैं शोल्डर के तीरे का निशान लगाती हूँ और इसको कट कर लेती हूँ। अब देखिए इस कपड़े को भी उस पर रख कर इसको कटिंग कर लूँगी। कटिंग कर लिया मैंने। अब यहाँ पे मैं आपको फ्रंट एंड बैक दोनों की गले का पैमाइश बता रही हूँ। डेढ़ डेढ़ इंच रखेंगे, डेढ़ इंच गहराई और डेढ़ इंच चौड़ाई पे रख के मैं इस तरह करके गले को कट कर दूँगी, क्योंकि यहाँ पे निशान लगाया जा नहीं सकता है तो मैं डायरेक्ट ही कट कर दे रही हूँ। अब बैक के पीस को उठा लेती हूँ और फ्रंट के पे हाफ इंच बढ़ा दूँगी गले की गहराई को, ठीक है। ये दो इंच पे हो गया। अब यहाँ पे मैं दोनों कपड़ों के आप, आपस में क्या कहते हैं शोल्डर को ज्वाइन कर दे रही हूँ। देखिए शोल्डर ज्वाइंट हो रहा है, इस कपड़े का अलग और लाइनिंग के कपड़े का अलग, दोनों शोल्डर और साइड दोनों ज्वाइन करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दोनों ज्वाइन कर लिया मैंने। अब क्या करूँगी, दोनों के बैक बैक साइड आपस में इस तरह मिला के, यानी दोनों तरफ बैक हो और जिप पट्टी गले गले के पूरे अराउंड में और फिर जिप पट्टी तक यहाँ सिलाई लगाऊंगी। अब ये सिलाई कर लिया है मैंने। सिलाई देखें आप, इसमें नोक को इस तरह कटिंग करूंगी, गले में हल्का हल्का सा कट लगाते हुए दोनों तरफ नोक को इस तरह कट करते हुए अब इस कपड़े को उलट रही हूँ मैं, जो कि दोनों तरफ से सीधा होगा। ये देखिए अब फिनिशिंग नहीं आ रही है उलटने में, तो यहाँ से ये सिलाई वाले कपड़े को पकड़ के यहाँ पे एक सिलाई लगाऊंगी तो ये फिनिशिंग के साथ बैठ जाएगा गला। ये देखिए बैठ गया है गला। और नीचे भी मैंने दोनों कपड़े को अटैच करके यहाँ पे एक सिलाई लगा ली है, ये देखिए। अब यहाँ पे दो इंच पे का एक आड़े आड़ा आड़ा पट्टी कट कर लूँगी आस्तीन के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे घेर के साथ घेर को उल्टा रखा है और बॉडी को भी उल्टा रखकर इस तरह करके यहाँ पे जिप के लिए इस तरह रखते हुए पूरी गोलाई में अटैच कर लूँगी बॉडी को, इस तरह करके अटैच करके दिखाती हूँ अब मैं आपको। ये ये देखिए अटैच हो गया है हमारा frock, तकरीबन रेडी है। अब सिर्फ यहाँ पे जिप लगाना बाकी है, जिप अटैच करना भी दिखा दूंगी मैं आपको। आस्तीन के लिए मैंने एक डी शेप पे कपड़ा कटिंग किया है, डबल डबल कपड़ा है नेट का, इस तरह चून लगाऊंगी यहाँ पे आस्तीन में। और ये जो दो इंच का कपड़ा मैंने कटिंग किया हुआ था आड़े कपड़े पे, इसको इस तरह रख के स्ट्रिप को यहाँ से सिलाई लगा दूँगी। फैशन पट्टी की तरह ये नीचे पलटावा दे दूँगी और पलटावा दे के एक सिलाई लगा दूँगी। ये आपको दिखाती हूँ मैं करके। पहले मैं चून लगा रही हूँ, चून प्लेटों की शक्ल में लगा रही हूँ। ये छः प्लेट लगा दूँगी चून के, ताकि तीन तीन प्लेट दोनों तरफ रख के कंधे पे सिलाई इस तरह कर सकूँ। इसको सिलाई करके मैं दिखा रही हूँ आपको। ये सिलाई हो जाने के बाद अब क्या करेंगे कि इस पट्टी के सिरे को इस तरह फोल्ड करके ताकि फिनिशिंग आए और बैक साइड से लगाना शुरू करेंगे स्लीव्स के और इस तरह पूरे अराउंड में लगा दूंगी। स्लीव्स के पूरे अराउंड में इस तरह सिलाई करके ये देखिए इस तरह कर लूँगी और इस तरह करके यहाँ पे फिनिश कर दूँगी। कटिंग करके इसको निकाल लूँगी। ये देखिए ये लुक आया है। अब इसको पीछे की तरफ फोल्ड करके इस तरह सिलाई चारों तरफ लगा लूँगी गुलाई पे। ये देखिए आस्तीन हमारा तैयार हो गया है। अब ज़िप लगा लेने के लिए ज़िप के ऊपर थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा रखते हुए इस तरह सिलाई चलाते हुए पूरा ज़िप को कंप्लीट कर लूँगी। अब ये देखिए हमारा तैयार हो गया है frock. ये बैक में मैंने बो बनाया है, बो में एक हुक लगाया है ताकि ज़िप लगाने के बाद हुक को लगाया जा सके। इस बो की कटिंग एंड स्टिचिंग की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लाजमी वहाँ से देखिए। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।